हलो गाईज वेलकम बैक टू अनदर वीडियो इस वीडियो पर बहुत सारे स्टौट की रीवियू करनी हैं तो एकब करके हम लोग देखेंगे सबसे पहला स्टौक रिलाइंस इंडस्टी होगा आगे कैसे रहे गी रिलाइंस इंडस्टी में आगे की चाल कैसा हम लोग इसमें वर्क करके एक अच्छा पैसा बना सकते हैं तो हमने आपको फ्राइडे की साम वाली वीडियो में आपको कहा था कि रिलाइंस इंडस्ट्री जब तक रिलाइंस इंडस्ट्री आया से डिसी पॉलिकेब ट्राइडेंट सुबैक्स अलोक इंडस्ट्री इतने सारे stocks की एक साथ review किया था और हमने आपको कहा था हमने आपको कहा था कि 2083 का level जब तक ये cross नहीं करेगा fresh buying हम लोगों को नहीं करनी है रिस टॉक नीचे की तरफ 2000 पे जबर्जस सपोर्ट है 2008 पे जबर्जस सपोर्ट है और उपर 2083 का एक resistance है और stock ने जो closing की थी पिछले फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन पे वो closing थी 274 का जो कि इसके resistance का असपास में था आज market खुलते हैं stock पे गिरावट देखने को मिली और यह गिरावट लगबग आपको 50 डे के moving average जो कि 2029 के आसपास में थी वहाँ पे support लेके stock में bounce back मुझे लगता है कि stock आगे अच्छी bounce back दिखाएगा बट इतनी जल्दी नहीं जब तक 2023 का लेवल यह पार नहीं करता 2085 का लेवल और सस्टेंड नहीं करता पिछले एक घंडे तक अगर एक घंडे तक trading इसके उपर में होती है stock में गुंजाइस बढ़ जाएगी और यह stock 2020-250 तक आपको रैली दिखा सकता यह है रिलाइस इंडेस्ट्री पे देखिए आयार सीटी सी का सेयर में भी जबर जस्त आपको सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बीच में ट्रेड कर रहा फ्रेस बाइंग बिलकुल नहीं बन रही है अभी stock पे रेजिस्टेंस 1860 का रेजिस्टेंस यह फेस करेगा कल भी फेस कर सकत है और जब तक यह इसके उपर ट्रेड नहीं करता फ्रेस बाइंग नहीं करेंगेगे 1740 आओ 1750 के बीच में यह यह बाइंग आपको करनी करनी चाहिए अभी इस安全 पर बाइंग नहीं करनी चाहिए नहीं तो हो सकता है इस टॉक पे फिर से आपको नीचे के लेवल देखने को मिले तो जब तक ये 1730-1740 के आसपास में ना आ जाए आप इस स्टॉक पर पुजिसन ना बनाएं आज की क्लोजिंग ए 1840 की और अगर ये स्टॉक आपको 1860 के उपर पे ट्रेड करता दिखे तब एक छोटी से पुजिसन बनाके 1850 का स्टॉप लोस मिंटेन करके इस स्टॉक पर हम लोग टार्गेट जो है सबसे पहला 1900 का टार्गेट एचीप करेगा और उसके बाद हो सकता 1910-20 के आसपास में फिर से प्रॉफिट बुकिंग आने के पूरे पूरे चांसे से बिकॉस देखिए ये वो लेबल है ये वो लेबल है जहां तक ये स्टॉक जा सकता है अगर ये 1860 को पार करता है तो देखिए टाटा मोटर्स को आज प्रिजेंट किया हूँ विकॉस टाटा मोटर्स में कुछ अच्छे लेबल्स आपको देखने को मिल सकते हैं टाटा मोटर्स 304 पे एक सपोर्ट और 348 स्पेस का रेजिस्टेंस है जब तक ये स्टॉक 315 को क्रॉस नहीं करता है तब तक हम लोग इस पर फ्रेस बाइंग नहीं करेंगे नीचे स्टॉक का 304 रूपये पर एक जो मैं सपोर्ट देख रहा हूं और आप भी देख पा रहे होंगे स्क्रीन पर वह सपोर्ट आपको 304 के आसपस में दिख रहा है और स्टॉक ने जो क्लोजिंग किया तो अगर आपने इस स्टॉक पर पूजिशन बना रखा तो 300 का आप नीचे सपोर्ट मान के स्टॉक को आगे के लिए प्ले कर सकते हैं और अगर इसमें बहुत ज्यादा तेजी हुई तो 340-45 तक आपको दिखा सकता है कल के लिए हो जकता है यह स्टॉक 315 तक आपको दिखे अगर 315 के उपर पर इसने क्लोजिंग किया तब आप इस स्टॉक पर क्या किजिएगा 305-310 रुपे का स्टॉप लॉस मेंटेन करके इस स्टॉक को आगे पिले करेंगे 320-340-340 तक के लिए देखे सुबैक्स पर क्या चल रहा सुबैक्स पर कोई फ्रेस बाइंग नहीं होनी चाहिए सुबैक्स जब तक आपको 29-30 रुपे का भाव नहीं दिखाता फ्रेस बाइंग न करें जिन लोगों ने स्टॉक को बाई कर रखा है वो लोग इस स्टॉक को एक छोटे से स्टॉप लॉस जो की है 35 रुपीज का स्टॉक ट्रेड कर और 36 रुपीज 20 पैसे पे और इस से नीचे अगर यह स्टॉक क्लोज करता तो फिर आपको 28-29 रुपे का भाव देखने को मिल सकता है फ्रेस बाईंग तभी करेंगे जब यह 30 रुपे का आसपास में आएगा और 40 रुपे का रिजिस्टेंस है जब तक यह क्रॉस नहीं करता तब तक हम लोग उपर पे तब तक फ्रेस बाईंग नहीं करेंगे और अगर किनों ने लोग टर्म के लिए से स्टॉक को बाई किया बिकाज बहुत ही छोटा और पेनी कर्टेगरी का सेर है यह अभी भी क्योंकि यह 50 रुपे को क्रॉस नहीं किया बट आउट लुक बहुत अच्छा बैट रहा तो फ्रेस बाईंग मैं लोग टर्म वालों के लिए भी 30 रुपे पेई रखोंगा अभी जो तेजी आई है इसकी जब तक प्राफिट बुकिंग होके नीचे नहीं आता है स्टॉक 28-39 रुपे तब तक इस पे पोजिसन नहीं बनाना चाहिए देखिया आलोग इंडस्टी पे स्पेसल वीडियो मैंने बनाया था और आलो इंडस्टी उनीच रुपे 50 पैसे का लेवल नहीं तोड़ेगा फ्राइडे की वीडियो पे बहुत ही जबर्जत सपोर्ट है यह अपमान के चलिए कि स्टॉक फिर से बाइंड लेवल पे आ चुका है आज इस टॉक ने उनीच रुपे 50 पैसे को छुआ है बट इस टॉक प स्टॉक पे उनीच रुपे 50 पैसे का भाव नहीं तोड़ेगा अभी हाल फिलाल पे जो लोग सौट टर्म में इस स्टॉक पे पैसे बनाना चाता है मैं किलियरली जो बता रहा हूं इस चीज को ध्यान पे रखिएगा जो सौट टर्म के लिए इस पे पैसे बनाना चाता है उनके लिए इग्जैक्ट पोजिशन बनाने का जगा है मैं आपको बाइंग नहीं करने के लिए कह रहा हूं चीजों को समझेए कि मैं इस पे कैसे काम करूंगा वो मैं आपके साथ सेर कर रहा हूं इस चीज को पूरा समझ के जाईएगा 19 रुपे 50 पैसे पे इसका सपोर्ट है मैं 19 रुपे के साथ में इस स्टॉक पे पिले करूंगा अगले 10 दिनों के लिए इस स्टॉक और 22 रुपे 21 रुपे का पहला टार्गेट अगर यह चीप करता तो बहुत अच्छी बात है और 22 रुपे के यह दो टार्गेट मैं अभी आल फिलाल पे इस स्टॉक पे दे सकता हूँ बाकि इसकी रिजल्स जब आएंगी तब समझ में आएगा और जो मैंने कहा था कि 19 रुपे 50 पैसे का जो लेबल है वो काफी सपोर्टेबल है और आज देखिए इस स्टॉक नहीं से सपोर्ट लिया आज तो स्टॉक 78 परसेंट तीज था सुबा को बट अचानक से फिर गिरावट आई और फिर से स्टॉक में देखिए जो लेबल्स थे इसका 19 रुपे 50 पैसे का इसके उपर पे क्लोजिंग किया उमीद करता हूँ इस वीडियो पे मैंने बहुत सारे स्टॉक की रिवियो किया हूँ और यह हमारा अपन पॉइंट व्यू है इन सभी स्टॉक को देखने का बाकि आपकी मर्जी होगी आप अपने हिसाब से देखिए और अपने हिसाब से काम कीजिए ज्यादा बेटर होगा एट लिस्ट ट्रेडिंग करने से पहले आप पेपर ट्रेड कीजिए और उसके बाद जब कॉन्फिदे